हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग मैं श्वेता आज फिले कर आई हूँ जम्मू की ट्रेडिशनल रेसपी ओरिया ओरिया चने बठूरों के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है पूरी चने के साथ खाईए चाही तो आप इसको रोटी के साथ खाईए इसमें हमें जादा इंग्रिडेंस के भी जरूरत नहीं होती सिर्फ दही राई आलू मिर्ची बस कुछ बेसिक इंग्रिडेंस के जरूरत होती है चलें स्टार्ट करें अब बनाना यह मैंने एक कप के करीब रही ले लिया है इसमें हम लोग यह राई है इसमें हम लोग दो चमज राई डालेंगे राई एक तो इस कलर की होती है हलकी हलकी रेड और यलो और दूसरी होती है ब्लैक कलर की आप जो मर्जी डालें इसमें अब हम इस राई को दरदरा पीस लें राई मैंने धरदरी पीस ली है अब हम इसमें टू टेबल स्पून के लगभग राई डालेंगे ध्यान रखिए दर्भग को दरदरा ही पीसना है तब यह टेस अच्छा आता है इसमें वन टेश्पून के लगभग हम लोग नमक डालेंगे वैसे तो नमक टेस्ट के लेकिन वन टीस्पून तो आएगा ही इसमें इसके साथ हम लोग इसमें वन फोर्थ टीस्पून शुगर आड़ करेंगे अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए आपने सबसे पहले दहीं को अच्छे से विस्क करना है उसके बाद इसमें दो टेबल स्पून राई डालनी है दरदरी पीसी हुई एक टीस्पून नमक डालना है और उसके साथ सब वन बल फोर्थ टीस्पून आपको शुगर डालनी है अब हम इसे कवर करके 6-7 आज के लिए धूप में छोड़ देंगे पैन में ओयल ले लिया है सरसो का वन टेबल स्पून के लगवग आपने इसमें सरसो का तेल ही यूज करना है कोई और तेल हमने बिल्कुल भी यूज नहीं करना है तेल के गरम होने में हम इसमें डालेंगे आदा चमच लाल मिच पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर इसे अच्छे से हिला लिजे अब हम इसमें मिक्स करेंगे आलू मैंने एक मीडियम साइज का आलू बॉइल करके उसको छोटे-छोटे पीसिज में कट कर लिया है इसमें आपको और कुछ भी याड नहीं करना है बस हल्दी मिर्च और थोड़ा सा सॉल्ज नमक आप ध्यान से डागेगा क्योंकि हमने दही में भी नमक डाला था इसको हम अच्छे से सॉटे करेंगे हमें एक से दो मिनट ही इने सॉटे करना है फ्लेम ओफ कर लेते हैं दही को भी चेक कर लेते हैं छे से साथ घंटे के लगभग इसे मैंने सनलाइट में रखा था आप चाफो तो इसे अंदर भी रख सकते हो अब हम अपने आलू इसमें शिफ्ट कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लें अब मैंने ओरिये को सर्विंग बाउल में ट्रांसफर कर लिया है आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज जरूर बताईएगा ये जम्मू की ट्राडिशनल रेसिपी है और या चने बठूरे के साथ खाने में तो इसे बड़ा ही मज़ा आता है थैंक यू, थैंक्स फर वाचिंग मैं वीजियो